गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर धर्मेंद्र शर्मा सह आचार्य इतिहास विभाग, राजकीय महाविद्यालय भीम। आज हम बीए फ़र्स्ट ईयर का फ़र्स्ट पेपर, उसमें बौद्ध धर्म बौद्ध धर्म के विषय में अध्ययन करेंगे, जिसमें बौद्ध धर्म का उदय एवं विकास। देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में धार्मिक क्रांति हुई, जिसमें जैन धर्म, बौद्ध धर्म आदि का उदय हुआ। जैसे जैन धर्म का के समान ही एक अन्य धर्म, जिसे बौद्ध धर्म कहा जाता है, बौद्ध धर्म का उदय हुआ। बौद्ध धर्म के संस्थापक जो जिन्हें विद्वान <clears throat> धर्म सुधारक और दार्शनिक मानते हैं महात्मा बुद्ध। महात्मा बुद्ध ने जो तत्कालीन धार्मिक व्यवस्था थी, उसके विरुद्ध विचारों से कुठाराघात किया गया, जाति व्यवस्था का विरोध किया गया और नैतिक मूल्यों पर बल दिया गया। इसके लिए हम महात्मा बुद्ध के जीवन के विषय में जानेंगे। महात्मा बुद्ध के विषय में अनेक साहित्यिक ग्रंथ हैं। ललित विस्तार, बुद्ध चरित, महावस्तु, सुत्त निपात आदि ग्रंथ हैं जिनसे महात्मा बुद्ध के जीवन के विषय में ज्ञात होता है। महात्मा बुद्ध की जन्मतिथि क्या थी, इस विषय में विद्वानों में परस्पर मतभेद हैं, लेकिन अधिकांश विद्वान इनके जन्म की तिथि ईसा पूर्व पाँच सौ तिरसठ मानते हैं।
महात्मा बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के पास लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी नेपाल की तराई में कपिल वस्तु से लगभग चौदह मील दूर बताई जाती है। बुद्ध के पिता थे शुद्धोधन, जो शाक्यों के राज्य कपिल वस्तु के शासक थे। महात्मा बुद्ध की माता का नाम माया देवी था, जो देवगृह की राज, राजकुमारी थी। बुद्ध की माता जब कपिल वस्तु से अपने पिता के घर जा रही थी, तभी रास्ते में लुम्बिनी में दो साल के वृक्ष के बीच में बुद्ध का जन्म हुआ था। बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। उनके जन्म के सातवें दिन ही उनकी महा, उनकी माँ थी माया, उनका देहांत हो गया था। इसलिए उनका पालन पोषण उनकी मौसी जिसने और विमाता भी कहा गया प्रजापति ने किया था। समाज में सांसारिक दुखों को देखकर सिद्धार्थ चूँकि बचपन से ही गंभीर स्वभाव के थे, वो एकांत में बैठकर चिंतन किया करते थे और सांसारिक दुखों को देखकर करुणा से भर जाते थे। इन दुखों से मुक्ति प्राप्त करने के उपायों के विषय में सोचते रहते थे। जबकि राजा शुद्धोधन की ये इच्छा थी कि सिद्धार्थ राजकीय वैभव में लिप्त रहें और सांसारिक क्रियाकलापों में भाग लें, लेकिन राजा शुद्धोधन ने सिद्धार्थ को अत्यंत सुख और विलास से पाला था। सोलह वर्ष की अवस्था में ही उनका विवाह रामग्राम के कोलीय वंश के गणराज्य की राजकुमारी थी यशोधरा, उनसे कर दिया गया था। संसार के दुख सिद्धार्थ की आँखों से ओझल नहीं हो हुए थे, लेकिन फिर भी लगभग बारह वर्षों तक उन्होंने गृहस्थ जीवन बिताया। बौद्ध ग्रंथों से पता चलता है कि सांसारिक जीवन को त्यागने का विचार उनके मन मन में चार घटनाओं से आया। उन्होंने एक वृद्ध को देखा जिसका शरीर वृद्धावस्था के कारण काफ़ी कमज़ोर हो चुका था। एक अपाहिज तथा एक लाश को देखकर भी उनके मन पर प्रभाव पड़ा। तत्पश्चात उन्होंने एक संन्यासी को देखा, जो सांसारिक बंधन को तोड़कर मोक्ष के लिए प्रयत्नशील था। इन सभी घटनाओं से उनका मन भर गया और उन्होंने घर त्यागने के लिए सोचने लगे वो। कुछ समय के बाद में जब उनके पुत्र राहुल का जन्म हुआ, पुत्र जन्म का समाचार सुनकर उन्होंने कहा, आज मेरे बंधन की श्रृंखला में एक कड़ी और जुड़ गई है। यद्यपि उन्हें समस्त सुख प्राप्त थे, किंतु शांति प्राप्त नहीं थी। इसलिए वह एक रात अपनी पत्नी यशोधरा और पुत्र राहुल को छोड़कर, सोता हुआ छोड़कर ज्ञान की खोज में निकल गए। इस विषय में प्रोफेसर इतिहासकार प्रोफेसर कौशाम्बी हैं, डी डी कौशाम्बी, उनका विचार यह है कि सिद्धार्थ के इस प्रकार गृह त्यागने के राजनीतिक कारण भी था। शाक्यों के समीप ही कोलियों का राज्य था। इन दोनों राज्यों के मध्य में रोहिणी नदी बहती थी, जिसके पानी को लेकर इन राज्यों में झगड़ा रहता था। सिद्धार्थ इस परंपरागत शत्रुता से दुखी थे। जब कोलियों पर आक्रमण का उत्तरदायित्व सिद्धार्थ को सौंपा गया तो उन्होंने इनकार कर दिया। बाद में ये सोचकर कि कदाचित उसके इस कार्य से उसके पिता उसे राज्य से निष्कासित कर देंगे, इसलिए सिद्धार्थ ने स्वयं ही घर को छोड़ दिया। किंतु सिद्धार्थ द्वारा घर छोड़ने का यह कारण तर्कसंगत प्रतीत नहीं होता है। घर छोड़ने के बाद में सिद्धार्थ ज्ञान की खोज में इधर उधर भटकते रहे। इसी उद्देश्य से वह मगध की राजधानी राजगृह में आलार और उद्रक नामक दो प्रसिद्ध ब्राह्मणों के विद्वानों के पास पहुँचे, परंतु वहाँ उन्हें संतुष्टि नहीं हुई। अतः वह घूमते हुए निरंजना नदी के किनारे उर्वेल नामक स्थान पर पहुँचे। वहाँ उनकी अन्य तपस्वियों से भी जो तपस्या कर रहे थे उनसे भेंट हुई। इन तपस्वियों के साथ उन्होंने घोर तपस्या की, किंतु उनका शरीर तो सूख कर जर्जर हो गया था, लेकिन वांछित ज्ञान जो उन्हें प्राप्त होना था वो नहीं हुआ था।
अतः सिद्धार्थ ये समझ गए कि शरीर को कष्ट देने से मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी। इसके बाद उन्होंने पुनः अन्न जल ग्रहण किया, जिससे अन्य तपस्वियों ने उनका साथ छोड़ दिया। इसके बाद सिद्धार्थ गया में, गया पहुँचे। उन्होंने एक बट वृक्ष के नीचे समाधि लगाई और प्रतिज्ञा की उस, उन्होंने कि जब तक ज्ञान प्राप्त नहीं होगा तो वहाँ से नहीं हटेंगे। सात दिन और सात रात समाधि में रहने के बाद आठवें दिन वैशाख पूर्णिमा के दिन उन्हें सच्चे ज्ञान का प्रकाश मिला। इस घटना को संबोधि कहा गया। जिस वृक्ष के नीचे उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया, उसे बोधि वृक्ष कहा गया। सिद्धार्थ को भी इस घटना के बाद महात्मा बुद्ध कहा जाने लगा। ज्ञान प्राप्त होने से महात्मा बुद्ध ने जीवन का एक ऐसा मार्ग खोज निकाला था, जिसका पालन समय, स्थान और विद्यमान संस्कृति की प्रवाह किए बिना ही किया जा सकता था। उन्होंने दुखों को दूर करने के मार्ग का, अर्थात मुक्ति का मार्ग ढूंढ लिया था। इतिहास में इस मार्ग को मध्यम मार्ग कहा जाता है। महात्मा बुद्ध का यह विचार था कि शरीर को कष्ट देने से अथवा अत्यंत भोग विलास में रहने से मुक्ति प्राप्त नहीं होती है। मनुष्य को इसके मध्य का मार्ग अपनाना चाहिए। महात्मा बुद्ध का उद्देश्य मात्र स्वयं को ही ज्ञान प्राप्त करना नहीं था, बल्कि अन्य लोगों में भी अपने ज्ञान का प्रसार कर उन्हें दुखों से मुक्त करना चाहते थे। इसलिए महात्मा बुद्ध ने काशी की ओर प्रस्थान किया और ऋषिपत्तन सारनाथ पहुँचे। ऋषिपत्तन में महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम पाँच ब्राह्मणों को उपदेश दिया था। ये ब्राह्मण महात्मा बुद्ध से बहुत प्रभावित हुए और उनके शिष्य बन गए। इन शिष्यों को पंचवर्गीय कहा जाता है। महात्मा बुद्ध द्वारा इन शिष्यों को दिए गए उपदेशों की घटना को धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है।
महात्मा बुद्ध ने धर्म प्रचार करने के लिए एक संघ की स्थापना की और अपने शिष्यों को धर्म प्रचार करने के लिए चारों ओर भेजा गया। इतिहासकार डॉक्टर राजवली पांडे ने लिखा है कि यह संसार का पहला प्रचारक संघ था। महात्मा बुद्ध सारनाथ वापस, सारनाथ से वापस उरुवेल गए और वहाँ पर अनेक, अनेकों शिष्य बनाए। उरुवेल से वे मगध की राजधानी पहुँचे। अपने धर्म का प्रचार करते हुए बहुत बड़ी संख्या में शिष्य बनाने में, जिसमें मोगलान व सारीपुत्र प्रमुख थे। इनके अतिरिक्त मगध का शासक बिंबिसार भी उनका बिंबिसार भी उनका प्रशंसक बना। राजगृह का ही एक व्यापारी अनाथ पिंडक भी महात्मा बुद्ध का शिष्य हुआ, जिसने जेत वन खरीद कर वहाँ एक विहार की स्थापना कराई थी। यद्यपि महात्मा बुद्ध ने अपने धर्म की आधारशिला मगध में रखी थी, किंतु बौद्ध धर्म की वास्तविक प्रगति कौशल राज्य में हुई। कौशल का राजा था प्रसेनजित। प्रसेनजित महात्मा बुद्ध का शिष्य बन गया। कौशल राज्य में भी उनके शिष्यों की संख्या पार हुई। इसके बाद महात्मा बुद्ध अपने देश कपिल वस्तु भी गए, जहाँ महात्मा बुद्ध की पत्नी, पुत्र और अनेकों शाक्यवंशीय व्यक्ति उनके शिष्य बन गए। इसके बाद महात्मा बुद्ध वैशाली गए। वहाँ की प्रसिद्ध राजनर्तकी आम्रपाली उसकी शिष्या बन गई। जब महात्मा बुद्ध वैष्णवी, वैशाली में ही थे, तभी उनकी बेमाता गौतमी शुद्धोधन की मृत्यु से दुखित होकर उनके पास आई और संघ में प्रवेश करने की अनुमति मांगी। महात्मा बुद्ध स्त्रियों को संघ में सम्मिलित करना नहीं चाहते थे, किंतु अपने शिष्य आनंद के आग्रह करने पर उन्होंने अनुमति दे दी। किंतु स्त्रियों के लिए पृथक संघ की स्थापना की गई। इसके बाद भी महात्मा बुद्ध आजीवन अंग, मगध, काशी, मल्ल, शाक्य, बज्जी, कौशल आदि सभी देशों में घूम घूम कर अपने धर्म का प्रचार करते करते रहे। अस्सी वर्ष की अवस्था में घूमते हुए वह पा, पावा पहुँचे, जहाँ उन्हें अतिसार रोग हो गया। इसके बाद वह कुशीनगर पहुँचे। कुशी में उस समय, कुशीनगर में उस समय मल्लों की राजधानी थी।
वैशाख पूर्णिमा के दिन उन्होंने अपनी जीवन लीला समाप्त की। इसी घटना को इतिहास में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। महात्मा बुद्ध के अवशेषों को उनके शिष्यों ने आपस में बांट लिया और उनकी स्मृति में उनके अवशेषों पर स्तूप बनवाए। महात्मा बुद्ध के मृत्यु स्थल शालवन, उपवतन कुशीनगर व दाहक्रिया संस्कार राम सांभार सरोवर के किनारे भी दो स्तूप बनवाए गए हैं, जो वर्तमान में भी विद्यमान हैं।